आज इस वीडियो के अंदर हम IPAR AIEEAPG 2024 के अंदर जो यानि लेटेस एग्जामिनेशन हुआ है उसमें फिजिकल साइन्स से रिलेजिट जो कोशन भी पर था उसके आंसोर के बारे में डिस्केशन करेंगे यानि आज हम जो इसकी ऑफिशियल आंसोर की है इन सभी के अपर फोकस करने बारे हैं आपको मैं बताना चाहूंगा इस वीडियो से जो पहले की वीडियो हैं उसके अंदर हम 2423 यानि लास्ट येर का जो एक्जाम पे पर था उसके बारे में अपने अच्छे से बात की थी ला मैं आपको बताना चाहूंगा अगर आप सॉयल साइंस से या फिजिकल साइंस से आईसे एर एक्जामिनेशन की प्रिपेशन कर रहे हो तो मैं अल्रेडी एक फंडमेंटल सॉयल साइंस की वीडियो पर अप्लोड कर चुका हूं इसके अंदर हमने 100 प्लस वीडियो कवर किये हैं जिसके अंदर स्वार एक्जाम में भी आये तो इनसे रिडिट कुछ फीड़ेक्स मुझे मिलते रहे हैं हमीशा कुछ पॉल्स के तरिये में सब्सक्राइब और इन फीड़ेक्स से बहुत दा मोटिवेशन मिलता है और उसी मोटिवेशन के साथ मैं इस वीडियो को भी क अधियो को मुझे और यहां जाँ और यहां चल रही है और सबसे पहला कोशन है वह है कोशन आडी 3001 यहां 3000 की रूप में चल रही है और सबसे पहला कोशन जो है वो ब्रे न्यूट्रेंट मोबिलिटी के ऊपर है आपको पता होना जाए मैं प्लांट के अंदर असानी से हम देखने है प्लांट के अंदर और कौंट कौन से जो है बार आपको पता होना एंप के एमजी और साथ में कहीं मैंगनीश को भी बोला जाता है तो पांच अलिमेंट्स के अंदर हम कहते हैं नाइट्रेट हैं क्लोराइड है इस तरह के यूट्रेट चैनल के रात रह जा सकते हैं तो अइसम समझेंगे अगर अपना चाहीं तो पहले बहुत करें और सिर्फ जी आनस्र में उससे हमें मैंच किए हैं कुछ हैं, तो तो अपीशल आंसर पीजी के यादर है, थर्ड कुछा ना देखते हैं, पीए फ्रेंज कुछी है हमसे soft and freeable consistency की, soft and freeable consistency जो most हम देख सकते हैं, optimum condition होती है, village के लिए, एक important कुछन है, याद रखिएगा, तो अब पुछा है कि इसकी PF range कितनी होती है, तो PF range किया है, 2.8 से 4.5, याद रखेगा, 2.8 से 4.5, और भी जो PF range होती है, मेरी कोशिश या स्क्रीन के सामने, स्क्रीन पर आपके सामने आ गई होगी, तो आप उसे note कर ले में याद कर ले हैं, पुछा है कि value अगर 0 हो, तो इसक का concept यह कहता है, कि value इतनी कम है, मतलब soil इतनी dark है, value मतलब इतनी ज़्यादा है, soil इतनी bright है, तो अब यह कह रहा है, value 0 है, तो मतलब soil जो है dark है, dark है तो मतलब उसमें organic content ज़्यादा होगा, तो आपके सब्सक्राइब कोशन नमर 5 के अंदर हम से पूछा है कि most common minerals जो है, soil के अ याद रखना ही होता है, of course, kaolinite और हम स्क्राइब के लिए याद रखने है, kaolinite को oxic horizon क्या हम कह सकते है, red soil के में, लेकिन यहाँ को यह soil mention नहीं करी है, तो हम देख सकते है, generalized way के अंदर हम कहीं, तो आंसर इसका क्या होना थोगी, kaolinite ही होना चाहिए, specifically mention कर देता black soil, तब हम क किसे represent करता है, OA, और भी कहम देख सकते हैं, इसके सब distinctions होते हैं, क्या आपको पता है, अच्छा जलो, इसके options पॉइंट से पहला बता रहा है, क्या यह highly decomposed को, क्या intermediate की, moderate decomposed को, या least decomposed को, या बिना किसी decomposition वाला और किस तरह की और को represent करता है, यह सब पूरूचर, आपको प करता है, separate, highly decomposed, OE represent करता है, moderately, हम देख सकते हैं, सब होरीजिन को, और साथ में, OI जो है, उसे हम कहेंगे, fabric, यानि बहुत कम, जिसके अंदर, least हम क्या सकते हैं, तो उसे OI के represent करते हैं, AEI, AEI के उसमें से याद रखना हो, ऐसका आंसर क्या होगा, आपको सामने आ सकता है, legume can utilize atmospheric nitrogen, हवा से legume nitrogen, ले सकते हैं, ये बाते किसने बताई दुरिया, अगर आप सकांसर जानते हैं, तो अच्छी बात है, नहीं जानते हैं, तो याद रखेंगे, सकांसर है, bossing gold, right, next answer लेख सकते हैं, जो कहें, bossing gold, को ही हम father of field technology कहते हैं, लिख लीजिये copy में, अगर नहीं जानते हैं, जानते हैं तो अच्छी बात, इसे याद रखेंगे, father of field plot technique, next हम देखते हैं, which of the following is are the example of nitrifying bacteria, nitrifying bacteria में हम जानते हैं, अच्छे से कि nitrosomonas तो होगा, nitrospira पर doubt है, लेकिन 1, 2 अगर होंगे, तो फिर 3 भी होना ही पड़ेगा, क्योंकि 4th option के दर 3 हो दिये गए, तो हमें ले नहीं है, तो कैसे ले, 4th option में आएंगे, तो answer क्या हो जाएगा, 4th हो जाएगा, sodium को replace कर देगा, calcium sodium को replace करता है, inexchangeable ions के रूप में, and its removal from the soil solution तो होगा, leaching के दुरूर महाँ से sodium हट जाता है, और sodium हटना ही तो क्या है, हमारे reclamation है, यानि alkaline soil का हमारा solution है, मतलब उसका अहल है, तो कह सकते हैं कि, दोनों ही बाते सही हैं, और उसका सही explanation भी है, answer should be the first one, next आहाएं कि, ammonium based fertilizer क्या, soil की acidity के लिए उस्तरदाई होते हैं, बिल्कों सही बात है, major contributors for the soil acidification, बिल्कों सही बात है, कि यह अम्मोनियम पटलाइजर्स है, nitrogenous fertilizers है, तो generally nitrogen हम कहा सकते हैं, acidity grade करते हैं, और हम कहेंगे कि, especially the non-leaching nitrogen ions, which have been taken up by the plant country to do the soil, non-leaching, non-leaching कैसे कह सकते हैं, non-leaching को नहीं हम लेखते हैं, generally, जो, जो से nitrate है वगएरा है, इनकी वज़े से हम लेख सकते हैं, यह नॉन लीचिंग हो जाती है, इसलिए मुझे रखता है, यह नॉन लीचिंग nitrogen fertilizer यह यह गलत statement लिया गया है, तो क्या होना चाहिए, कि मुझे रखता है कि reason गलत है, तो बिल्कुल है नि, आज जिशन सही है, reason गलत है, reason में क्या गलत है, मुझे लगता है कि वह नॉन लीचिंग nitrogen सुझे हो, यह गलत मना गया है, तो नेक्स देखते हैं, implementing agroforestry जो है, वो soil conservation को help करेंगे, बिल्कुल agro plus forest को, forestry मरल लगे तरह से हम पेड भी लगाए, तो पेड जमीन में जड़ों से मुझे को पकड़ के रख सकते हैं, तो यह बिल्कुल सही बात है कि soil का conservation को helpful रह सकते हैं, agroforestry combines the cultivation of the trees and crop on the same land, which reduces the soil erosion by providing ground cover and enhancing the soil structure through the roots of trees, roots of trees, soil structure को भी बहतर करेंगी, और साथ के हम कहेंगे, ground को cover भी रखेंगी, तो soil erosion कम होगा, तो इसलिए soil conservation हो ककता है, दोनों ही, तो रीजन अब अब को सूपर वाले लाइन को satisfy कर रहा है, तो ही, clarify कर रहा है, तो अनको रिट भी next कहा है कि manganese, MN की definition deficiencies की होती है, वो 4% है, इस process को हिंडर कर सकती है, माल लेते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इसका reason पढ़के देखता हूँ, कि manganese is a co-factor for several enzyme, बीक्तु सबी बात है, involved in the photosynthetic electron transfer chain, facilitating electron transfer reaction within the chloroplast, बीक्तु लेक्शन के अदर ही, reactions के अदर ये co-factor वी रि होगा, नीचे वाली बात, उपर वाली बात को सही तरह से define कर रहे है, तो answer should be the first one, next अगर हम देखे हैं तो वो है intense withering, इस question का answer मैं आपको explain नहीं कर पाऊंगा, लेकिन फिर भी बढ़के देख लेते हैं, क्या है, intense withering of soil shifts is zero point charge towards a high pH, owning to the greater accumulation of iron and aluminum oxide, ये बात चलो, हम फिर भी सम किया है, तो ZPC जो है, वो higher pH के तरह shift हो जाएगा, माल लेते ही बात सही है, लेकिन next जो हमें कहा है, कि the application of organic matter in the soil also pushes the soil, अचार यहां पर ही रिखाया है कि towards the high pH, अगर ये बात सही है, कि zero potential ZPC जो higher pH के तरह shift हो रहा है, higher pH के तरह shift हो रहा है, तो फिर वो soil तो alkaline condition के तरह जाने और alkaline condition के तरह जाने जाहिए, तो फिर iron और aluminum oxide ज्यादा के तो हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है, कि authorization यहां गलत होना चाहिए, और reason को पढ़े तो कहा रहा है कि the application of organic matter in the soil also pushes the soil ZPC towards the higher pH, organic matter जो है, वो भी push करता है, higher pH, ZPC के तरह, तो मुझे लगता है कि authorization गलत होना जाए, लेक लेकिन इसका आप खुद ZPC वाला जो portion है, books अगरे, राइटर प्लस अगरे में जाके पढ़ियेगा, आपको अगर कुछ relevant source से idea मिले कि कैसे जांस और भी शरांस वर दिया गया है, वो सही है या नहीं है, तो मुझे comment section जरू करता है, मुझे इस चीज में डाउट है, तो इस समझा हुआ है, कि सबसे पहले अगर oxygen, सिर्फ कोई भी oxygen sharing में नहीं है, तो उसे नैजो के रूप में समझो, एक oxygen sharing में चला गया, तो उसे सौरो silicate के दो, दो चले गए, तो उसे हम कह सकते हैं, जो के बाद तीन, जो sharing में चले जाते हैं, तो उस condition में वहाँ, आइनो silicate आ जा क्या होना चाहिए, यह सहसाब से हम आप अरेंज करेंगे, तो सबसे ही कम जो है, decreasing order को बोला है, सबसे जाधा कौन हुआ, तो यह सबसे पहले हाना चाहिए, सिर्फ एक ही option में दिया हुआ है, तो आंसर बी, यह नी second, next बूजा है, increasing order nitrogen fertilizer का क्या होगा, Ammonium sulfate में nitrogen कितना परसेंट होता है, लगबग मुझे याद है जिसे कि 21% होता है, और Ammonium nitrate में कितना होता है, NH4NO3, मैं आसर 3 और 4 से याद रखता हूँ, उसमें 34% होता है, Ammonium chloride यहनि NH4Cl, Ammonium chloride में लगबग 26% होता है, और Calcium ammonium nitrate, TAN जिसे कहते हैं, उसके अंदर, CAN के अं Amount बड़ा कम रहता है, इसके अंदर ज्यादा नहीं है, CAN का, इसके याद नहीं है, I think 20 की range भी होता है, लेकिन यह बात पकी है कि Ammonium nitrate में सबसे ज्यादा होता है, तो अब यह कह रहा है कि, increasing order बताना है, तो सबसे last में तो B आना चाहिए, सबसे last में तो B एक ही option में दिया देखो, basal spacing आपको इस तरह से याद रखने है, कि Kevolonide, Montvolonide, Illite और Vermiculide, सबसे ज़्यादा basal spacing हो सकती है, Montvolonide, Vermiculide में fixation हो जाता है, potassium के ions का बीच में, मुझे लगता है, उसके basal spacing कोड़ी कम हो की, Montvolonide की सबसे ज़्यादा होने की, decreasing order बताना चाहिए, Montvolonide, उसके बा question number 17 के अंदर क्या है, match the following, match the following के आने वाले बहुत सारे question है, आपने कभी अच्छे से याद किया हो, जो metamorphic rocks की table है, मैं सामने screen को भी present करूँगा, उस table को अच्छे से याद कर ले, उसी से ही question से उठाए, कि coal से graphite बनता है, sandstone से quartzite बनता है, मैं कोई हमान लेते हैं, 2 अच् questions के हैं, C का, first होना चाहिए, मैं अच्छे से यादा, आउसो शुट भी the second one, 10 इस कांस होगा, second, A का third या नहीं, conglomerate, जो हम से nice बनेगा, और B, slate से बनता है, file लागे, slate एक्दम flat होता है, चलो क्या, आगे देखते हैं हम, next question में देखते हैं, हम 18 number question में, soil order से हमें match the following का question की इसा गया है, soil order के अंदर 4 order है, altisole, multi sole, molly sole और alfisole, specific character से हमें याद रखे है, altisole और alfisole में 35% से ज़्यादा होता है, altisole में 35% से कम होता है, तो alfisole का होना चाहिए, ऐसा point जिसके अंदर 35% से कम हो बहुता है, तो देख सकते हैं, वो, तीसरी line में दिया है कि base saturation 35% से कम अब एका थर्ड होना चाहिए, एका थर्ड second option में भी है, और fourth option में भी है, vertisole है, जिसमें swelling और shrinkage की property होती है, तो आंकर यह होना चाहिए, swelling शिंके जाल है, यानि B का second होना चाहिए, अब B का second, A का third तो आंकर second में ही यावाए, तो आंकर जिसकी the second one, बाकी को भी match कर सकते है याद रखेंगे, यह important, next हम देखते है, waterlog condition, grease condition ले आती है, बिलकुल, glazation कहते है, बार-बार मैं कहता हूँ, बहुत जोर देता हूँ, पिछले साल भी इस साल भी आये है, next year भी आएंगे, तो अच्छे से याद रखने, glazation वारा प्रोसर की बता रहा है, अब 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 अ सब्सक्राइब, यह रिजन गलत है, वहां सो चिद भी दा, first one, यहां मतलब सिफ आरिशन ही सही है, यहां सही नहीं है, next है, submergence, यानि जब हम कहेंगे, पानी भर जाएगा, तो इसमें स्पैसिपिकली कौन सा इवेंट्स होंगे, तो स्पैसिपिकली पहले क्या, डिप्लीश सबसे पहले तो बेगों पानी भर रहा है, तो अक्सिजन कम हो जाएगा, तो मुझे लगता है, सबसे पहले तो क्या होगा, डिप्लीशन ऑफ और सब्सक्राइब, अब ऑक्सिजन गम होनी चाहिए, उसके बाद कहाए, accumulation of toxic substance, सीधा ही hydrogen sulfide बनने लगेगा, या पहले pH या लॉसस हो गए, beneficial elements के, या हम लेख सकते है, accumulation of toxic, तो आंसर या तो बी होना, बनने चाहिए, या beneficial organism का loss होना चाहिए, तो मुझे लगता है, beneficial organisms का loss होना चाहिए, जो अक्सिजन खतम हो गई है, तो फिर जो एरेबल, जो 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 जाहिए थी, वो बोलो क्या होगा, वो मर जा और उसके बाद, यानी, C, मतलों, E के बाद, C, and then B, B के मतलब toxic substance बनने लगेंगे, वो at the end हम देखते है, soil की is toxic substances के वजए से acidic होने लगेगी, पी है, आंसर जब भी the first one, okay, next हम देखते है, वो है, arrange the following effect wills affecting the irrigation water quality, irrigation water quality से रिज़िए sequence बताना है, अब irrigation water quality से रिज़िए sequence की मु अगर आपको इसका specific solution पता है कि कहां से आया एक question, आप मिझे से रिरूर पता है, next में हमें, match the following की रूपों की चाहे है, question, thermal imaging, मैंने remote sensing के बर complete video series cover के ती, उसमें से पहले, पहले वीडियो आइधिक दिखा होती, में से एक question आया है, ndvi हम जानते है कि props की help के लिज़िए से से का तो क्या होना चाहिए, हम कहेंगे identification of crop types and crop health, c का तो होना चाहिए, second, c का second कहां दिया है, third में दिया है, third में दिया है, बाकि match कर लिजेगा, आपको answer समझा जाए, next बुचा है कि harvesting plant, soil sampling, वे सभी चीज़े, बहुत generalised question है, soil sampling है, तो भी soil से related ही होगा, harvesting है तो कुछ harvesting equipment से related बहुत generalised है, यानि मैंने, A का क्या होना चाहिए, third होना चाहिए, A का third, B का हमें दिया है, soil sampling, soil sampling होना चाहिए, आपको इसली समझा जाए, gel dal method, nitrogen, brave P1, देखता है, हमें phosphorus related होता है, plane photometry specifically याद रखते हैं, potassium के लिए, potassium वाला match देख लेते हैं, B का तो second होना चाहिए, बाकिया प्रीज अपने आप मिलान के रिएगा, याद करने कोशिश्ट करेगा, मैं बस वक्त बचाना चाह रहा हूँ, इसलिए फटा-फटा आगे बटाओ, बहुत easy से जन, आपको कभी, आपने कभी environmental science नहीं बढ़ा, लेकिन फिर भी आप इस चाहिए, point source pollution, किसी point से generate फट्मेटर से non point कहेंगे, groundwater खराब कर रहा है तो, ग्राउंड वर्टर से जलिट हो जाएगा, इस अन्डर ग्राउंड वाटर अटर तो यह सारे अल्रेडी मैच डप ही है, वेफ को बना रहे हैं, यह बीजी सेरे बना रहे हैं, पर तो मतलब लाइट, लाइट की तरफ shift हो पर थाल खरी होगे तो में एक तो क्या होना चाहिए, थारड इसमें यह आ है, भी का देख लेते है, फोक्टो प्रियोड़़िजम प्रियोडिजम बंदर अदे लाइट से लिए है, तो दी का हुझे रिस्पॉन्स्पो दे लैंद के है, अले, बी का सेकर्ड जोना चाहिए बर तैसे बहुत आसके सिंगल स्पेट सब्सक्राइब यह सारे आट सही है तब आपने क्लासिफिकेशन पड़ा है फॉस्पोरस का आते ही हैं आसाथ में में आता है और देए भी आता है बेसिक अलैक्स डायकल्शियू फॉस्पेड रियानिया फॉस्पेड और स्टीम बोन फॉस्पेड की सारे च्ट्रिक असिड वाटर दोनों में इन्सॉलिबल कौन से लोग है रॉप फॉस्पेड रोब बोर्म इन यात होना चाहिए इंपॉर् पानी में गुल के निकल ही जाना ऐसी सीजे कम ही देखी करते हैं तो आंस्वा इसका स्टेट में सेकेंड्स है उससे लगता है गलत फेराया गया है ऑफिशल आंसर की में इस आंसर करते हैं नेक्स कुछा है कि ऐसा रेंपॉल जो एवापॉरेशन लॉसस के वज़े से देख करता है मुट्रeo leagical बारिश को माई या स्टेटा अन्टेंजेंट अन प्रेडिकितिबल पता नहीं कभी भी आ सकता है असा प्रॉल दिन पोल्गाल इस आप अच्छी के लिए नाओ ताब उस् sırफ मेंगे तो इस सिर्फ इंसर इंजिबल दो नेक्स काहें कि आ और कि ब्री यह नेक्स का है कि ओनली वेन दे ब्रेक ऑफ मांसून एक्सित फंदरा देस्ट देशन ज्यादा हो जाए तब और बुरी हालत हो जाए कि बिल्कुल दोने ही बात था यह एक जिसे को सब्सक्राइब कर रही है कि न्यूट्रियंट सप्लाइ और्गनिक फार्मिंग में देखते है प्रोडक्ट्स जो है वो डिफरेंट कंपोनेंट होते हैं और फार्मिंग के रिशाइकल वगरा भी होता है प्लकुल सभी बात है लेकिन आंसर देखने में ऐसा लगता है कि चारों की पॉइंट सही होना था लेकिन इसका आंसर जो ऑफिशली फाइनल आंसर की जवारी उ प्रोड़िशनल आंसर की जो आती है पहले उसमें इसका आंसर यह दिया गया था लेकिन बाद में उसका रखते हैं यह जो है नेक्स पुछा आगया है कि और निक प्रोड़क्ट जहां उसके सटिफिकेशन के अंदर क्या किया जाता है इसलिए कि आम उरका सटिफिकेशन करते हैं नहीं असा नहीं आंसर यह जाएंगे कि इसलिए साल और इस वार और इस वार और निक पर्रिपेर करेंगें यह दोज़े परस्रिस के लिए तो अच्छे जब्रियारी करेंगें और इक साल लगता है नेक्स कहा है कि और निक पामिंग् प्रमोट्स अइन्वार्मेंटल सस्टेप्टिबिटी बिल्कुल तो और निक और निक और यह जाता है और यह जोगा कि यह सब कुछी होगा तो आंशे बिदेशन केंट रहा हूं लेकिन स्क्रीन पर आपको अपन रोजी इसा हो लाए तो उसका मतलब क्या राइस जो है वह वह एंवर्सके प्रपोश्टनल है रेडियस तो नहीं होता है तो बी होना चाहिए आंशे मुझे लगता है तो यह तो गलत की है तो यह तो गया अधिक है कि अधिक अधिक आप उसे और समझता है वह पर याद पहुंचेंगे सिदा ही साइंटिस्ट आपको याद पहुंची चाहिए वह अधिक है कि अधिक स्टॉक्स लगता है अधिक अधिक कर लेंगे आप अधिक को खड़ए और नियुक्त का काम नहीं है कि मौश्चर को कंजर कर ले उने देगी एक का पर शिर्शन कर देगी कि में होते हैं कि इस भी आसा हो पाता है बिलकुल वह बाते एक्सें करें करेंगे हैं कि Hue is the major of chromic composition of light. Hue, chromic composition को दिखाता है, सही बात है. मुंसर कलर चार्ट is based on the five principal hues. इसके अंदर पांच main principal है. ठीक है? दोनों ही बाते सही है. दोनों के statement क्या है? आप इसके बारे में detail information जाना चाहें, तो वाल कलर का वीडियो जरूर देखेगा. उसके मैंने आपको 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 बताएंगा आपको कोशन आया है यह कुछन कुछ इस तरह से कॉइंट कूछ रहा है कि क्या कौन कौन से करेक्टर से सही है? तो स्पैसिफिकली याद रखेंगे कि वीडिरिंग वैदर फॉर्कस्टिंग के लिए काम में नहीं लिती है हम कि और प्रवाइड सर्विस टेली कम्यूनिकेशन, टेली कम्यूनिक सब्सक्राइब करता है तो लेस देन हम कहते हैं 0.85 लेकिन इसमें कॉप्शन जो आप देख पा रहे हैं उसमें देखो मैं फटा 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 आंसर इसलिए बोल रहा हूं कि आपके पास है सारा गंट्रोल वीडियो का जहां सेट नहीं होना लग रहा है कि अगर एक से कम है एक से कम नहीं यहां माइनस का 0.85 बार होना चाहिए तब यह बात कहा सकते हैं उसके लिमिट गलत है उपर की पॉइंट सही है मैं पहले पढ़ गाया हूं तो आंसर शुट बीड़ बीड़ होना चाहिए नेक्स मुका है कि इक्विलिब्रियम वाटर कंटेंट इंडर पानी ज्यादा होता है स्वाटर कंटेंट ज्यादा होता है स्कंपर टूप्शन तो रीजन भी थी कही सारे रीजन थे इंक बाटल इफेक्ट वी था और इंट्रेब्ड वाला भी था रियाद नहीं है वीडियो को देखना बहुत इंपोरेंट बार पार चीख शिए तो मैंने बहुत इंपर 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 इंदर मैंने यह यूनित्स पार्टिकल देंस्टी इने विल्कुल फॉर बतायती किलोग्राम पर मीटर क्यू हम देखने हैं मांस के रूप मही रूप में रूप में रटन क्या रहा है और एकजक्ट सेम्कोशन पिछले साल भी आए पिछलेसे आजगा विडियो देखना आप इंट्सटी वी था नहीं है दर्टी जो इस वालिट पॉर यह पॉर बात है और एसा इस वी तो इस पॉर देटी प्रोग के अंदर पोटेंचल ग्रेडियंट एट एट अवरी पॉइट इस पॉर्ट अलगे लेते हैं कि आप आप वेटने सबसे ज़यादा वेट कौन होगा आप्शन सापके सामने हैं क्या इसका पॉटेंचिल मैथेन से भी ज्यादा होता है सबसे ज्यादा कॉंट्रिबूइशन हम देखते हैं कार्बन डियोकसाइड का फिर मैथेन का फिर सी एफ सी का पिर बाद में जाके आता है नाट इस स्टेट में ग्रत है परेलप मैं प्रफ एक प्रफ भॉलीशी होता है जैके सिट हो जाएगं से पहले क्या हो पिर मीश्एं। फिर घेल करेगी एक को बाद स्टेब्लाईज हो जाएगी सब्सक्राइबchem नेक्स हमें कहा है कि यह संच नहीं यह यार था यह जनली बूख में नहीं मिलता है हमार कॉम में चैनली पॉलमिंग की रूप में है इध्रव डैनेमिक्स पानी पानी से रिखाए भाल रनोली चाहिए थी इंड़ जानते हैं अच्छा है यहीं से याद कर लेना हो सकता है एरोजन इंडेक्स ऑफ गिवन एरिया इस ली परपोर्शनल तो लाउन सब्सक्राइब करते हैं लेकिन उसका अलग लग सेपरेट बाते हैं नीचे वाली बात दूसरी उपर वाली बात को सेटेस्वाइब कर रही है कि ऐसा होने की कारण हम देख सकते हैं वह तो अलगी चीज़ चल रही है वेज़िटेशन के बढ़ेगा क्योंकि द्रेनेज डिक्रीज़ लगा तो वह फीट को पकड़िया रख सकता है ना तो ड्रेनेज अगर द्रेनेज की वजए से देनेज को अट जाएगा तो उसे हीट कापैसिटी कम हो जाएगी तो हम कहेंगे तो पिछले साल ही आया है इसलिए अब हम कहते हैं कि हमारे को आने वाले वक्त में खायदा मेंता है जैसे कि अगर किसी स्टुडेंट ने पिछले साल देख रहा था वीडियो तो उसे इस साल फॉर और स्टेडी स्टेट सॉइल इंफिल्टरेशन किसे अब यह तो अंदाजरी लगाने वाले कोशन है कि स्टेडी स्टेट वह वाटर सप्लाय कंट्रोल से रिटेट हो सब्सक्राइब इस पर्मीमेटर काम में लेते हैं और चारों में साथ पर्मीमेटर तो है वह सइंटिस्ट के नाम पर देदिया तो गॉल्फ पर्मीमेटर यहां रखता है अब मैं सीधे यह आंसर रिविलिसले कर रहा हूं क्योंकि टाइम बहुत ज़्या हो तक है मैं जाता हूं कम सोटे- इस पर्मीटर के निकालने का जो कम्लीट प्रोसस होता है स्वाइल मोश्टर डिटरमीनेशन से रिलेट जो हमने मैथे पड़े थे वहां मैंने आपको यह नीटर वाला एक तो मत्या से प्रॉसर डीटेल सह संजा रहे हैं तो हमने बार बार जूर देखे कि आता अट्रेट विदा पॉर्ट नेक्स्ट हम देख रहे हैं स्फाइंट का हम से साइज कि अच्छली बार तक फिर फाइंट पर नेक्सित बीड़ी आएगा तो अच्छे से याद पर लेगा और अगर आपको मैं तो पॉरस ब्चान का कितना है और एक उस बीच्छिए निए नि हम कहेंगे है तो 0.2 से 2 होगा हूँ पस्त हो जाता हम सब्सक्राइब के सबसे पहले तो चपाक यानि स्प्लैश होगा कि बाद शीट इरोजन होगा उसके बाद हम कहेंगे रिल्स बनेंगी बनेंगी दन बड़ी सारी रिवाइन बनेंगी तो आंसर इस बीर सेकेंड में जाने रिचर्ड या रिचड या रिचर्ड गारडविंटर की खूज किस ने की ती टी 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 टेशंत बनाने वाले का दिमाग देखु में पहले में तो इसमें भूं जाए तो इसवास बहुंड चलओ इंदों में से कोई एक लगाना भी है उन्हां सब्स लगा दोंगा व है लिविंग स्कॉंब तो क्यों कि यह ओर इजनल डिजाइन गूसरा है कि इसने डिविलप किया रहा है लिविंग स्कॉंब बाद में दोनों ने या कैसे में वर्किंग बगएरा जो है वो इन दोनों ने मिकी बताई थी इसका डिजाइन आज का लास्ट पॉश्चन क्योंकि हमें बता रगाएं कि देर और सब्सक्राइब करेंगे और सब्सक्राइब का थमनेल आपके सामने आ रहा है तो इस वीडियो को जरूर देखें आपको क्यों समय है तो यह था आज का वीडियो आज वीडियो में 60 कोशन किये हैं कवर नेक्स्ट वीडियो के अंदर भी 60 कोशन को कवर करेंगे और thanks for watching this video I really hope this video will be helpful for your next year examination so milte hai next video के अंदर तक किली बदाए take care